बिहार में आए दिन शराबबंदी का भांडा फोड़ने की खबर सामने आती ही रहती है। इस बार बक्सर के सदर अस्पताल में शराब की कई खाली बोतल मिलने से सनसनी फैल गई। सिविल सर्जन के आवास के पीछे शराब की बोतल मिलने की घटना की चर्चा पूरे शहर में हो रही है। वहीं इस घटना के बाद अस्पताल प्रशासन हरकत में आया और फौरन ही बोतलों को ठिकाने लगा दिया गया। हालांकि सदर अस्पताल में मिली शराब की बोतलों को लेकर विपक्ष ने नीतीश सरकार पर जमकर प्रहार किया है। वहीं राजद जिला अध्यक्ष शेषनाथ यादव ने कहा कि शराबबंदी महज एक दिखावा भर है। उन्होंने कहा कि बक्सर में शराब खुलेआम पिया जा रहा है और बेचा जा रहा है, इसलिए सरकार के शराबबंदी के दावे फर्जी हैं।
हॉस्पिटल क्या, हमको लगता है कि सरकारी महकमों के विभागों में अगर गहन खोज की जाए तो मुझे लगता है कि पिया हुआ शराब और भरा हुआ शराब दोनों अवेलेबल है।
यानी कि
सरकार नाटक कर रही है बंदी करने का, कहीं कहीं दो, कहीं कहीं चार, कहीं कहीं छः बोतल। कल मैंने देवल पढ़ा बक्सर खबर में, देवल घाट पर एक टेम्पो में शराब पकड़ाया है। साहब पकड़ाया है शराब तो किसकी जिम्मेवारी है नहीं पकड़ने की? शराब नहीं बिके इसकी किस, किसकी जिम्मेवारी है? नीतीश कुमार जी के पार्टी के छोटे नेता से लेकर के और बड़े नेता तक आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, सड़क खराब बन रही है, शराब भी घरों घरों में डिलीवरी है। आखिर नींद, नींद में क्यों सोए हुए हैं नीतीश कुमार? नीतीश कुमार से तो चल नहीं रहा है।
वहीं राजपुर के कांग्रेस विधायक विश्वनाथ राम ने भी नीतीश सरकार की शराबबंदी को विफल बताया। राम ने कहा कि शराबबंदी के नाम पर पुलिस गरीब लोगों पर जुल्म ढा रही है।
नीतीश कुमार की शराबबंदी को उन्हीं के विभाग के द्वारा ठेंगा दिखाया जा रहा है। आप कांग्रेस के विधायक हैं, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, बिहार के मुखिया नीतीश कुमार का जो दारू बंद का आदेश है, उस पर तो रोज़ प्रतिदिन उनके आदेश को ठेंगा दिखाया जा रहा है। बिहार में प्रतिदिन ऐसा कोई क्षेत्र नहीं जहां से दारू की बरामदी न होती हो। और हमारे सभी पुलिस अधिकारी जो भी हैं दारू में ही तत्लीन रहते हैं। हत्या होती है उसके पीछे न जाके सीधे वो जाते हैं दारू के पीछे। और जो हॉस्पिटल में जो दारू पकड़ा गया है, कहीं ना कहीं ये जहाँ जनता की सुरक्षा होनी चाहिए, इलाज होना चाहिए उसका, वहाँ दारू पकड़ा जा रहा है तो कहीं ना कहीं ये गलत है। लेकिन इसको विभागीय स्तर से जिलाधिकारी को या एसपी महोदय को अपने स्तर से जांच करके इस मामला को गंभीरता से जाना चाहिए। आखिर वो जनता का जहाँ इलाज होता है, गरीब गुरबा का जहाँ इलाज होता है, वहाँ दारू की बरामदी हो, ये कहीं ना कहीं गलत है।
ये बताइए कि यहाँ पे शराबबंदी की सच्चाई क्या है?
कहीं हमको नहीं लगता कि बिहार में शराब बंदी है। नीतीश कुमार का दिखावा है अपने आप को, और नीतीश कुमार केवल दिखा रहे हैं कि हमने दारू बंद कर दिया, लेकिन सरेआम देखा जा रहा है, प्रतिदिन अखबारों के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से देखा जाता है कि दारू इतना बोतल पकड़ा गया, इतना बोतल पकड़ा गया। आखिर वो दारू आता कहाँ से है यदि अब बंद है तो?
वहीं इस घटना को प्रभावी सिविल सर्जन नरेश कुमार ने शर्मनाक करार दिया है। नरेश कुमार ने बताया कि अस्पताल प्रशासन ने मामले की जांच का आदेश दे दिया है और जल्द ही दोषियों की पहचान कर ठोस कार्रवाई की जाएगी।
अगर ये अस्पताल के परिसर में अगर बाउंड्री के भीतर फेंकी गई है तो उस पर उचित कार्रवाई जाएगा और चिन्हित किया जाएगा। और भारी मात्रा में तो नहीं हम पाए हैं, लेकिन अगर इस तरह से कोई तरह के अगर करता है कार्य तो उस पर चिन्हित किया जाएगा, उसके बाद में उस पर उचित कार्रवाई की जाएगी।
सदर अस्पताल से शराब की बोतलें बरामद होने से ये साफ हो गया है कि शराबबंदी केवल सरकारी दस्तावेजों में सिमट कर रह गई है। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि बिहार में शराबबंदी फ्लॉप हो चुकी है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बक्सर से संजय उपाध्याय की रिपोर्ट।